Hello and welcome back to civil engineering notebook. तो लास्ट टाइम हमने पॉइंट नंबर 25 तक कर लिया था। जो लोग नए हैं उनको बताए थे Strength Of Material हमारा चल रहा है और ये हमारा अगला इसके उसी सीरीज़ को हमने आगे कंटिन्यू करते हुए अब हम पॉइंट नंबर 26 तक आ गए हैं। मतलब पॉइंट नंबर 26 से हमको कंटिन्यू करना है। तो चलिए देखते जाते हैं पॉइंट नंबर 26 हमसे क्या कहता है। ये देखिए ज़रा पॉइंट नंबर 26, ये पूरा इसका एक एक्सप्लेनेशन होगा। पहले हम क्विज देखते हैं, क्विज क्या थी। क्विज यहाँ पर होगी या अभी ऐसे ही कर सकते हैं। तो बस मैं यहाँ टच करूँगा तो सीधे क्वेश्चन पर आ गए हैं। चलिए तो क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। पहले क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है a long column having diameter D. एक कॉलम है, एक लंबा कॉलम है, ठीक है, एक लॉन्ग कॉलम है, समझिए, मतलब इमेजिनेशन बना के चला करें क्वेश्चन करते टाइम तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जिसकी डायमीटर क्या है, मान लो उसकी डायमीटर ये डी है, ठीक है। आगे having, having diameter D gets, मतलब a long column having diameter D gets reduction in diameter to 0.9 D. उसकी जो डायमीटर में रिडक्शन हो रहा है ना 0.9 डी हो गया है, मतलब डी से 0.9 डी हो गया रिडक्शन उसका, ठीक है, उसकी डायमीटर में रिडक्शन हुआ ये, ठीक, इतनी बात समझ गए। The percentage reduction in Euler buckling load will amount to, तो यूलर बकलिंग लोड में कितना परसेंटेज, आ, रिडक्शन होगा जब उसकी डायमीटर में डी से 0.9 डी हो गया, तो यूलर बकलिंग लोड में कितना रिडक्शन हमको देखने को मिलेगा। और आगे हमको ऑप्शन दे दिए कि 10% मिलेगा या इतना या इतना, ये सारी दे रखी है। तो पोल काफ़ी अच्छा गया था, 34.4% गया था। अब चलिए अब हम इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं कि क्या इसका एक्सप्लेनेशन रहेगा। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं इसके बारे में कि वेट अ मिनट, ये जो इसका पॉइंटर है थोड़ा सा, ठीक है, चलो ठीक है। तो पॉइंट नंबर 26 पर हम बात करते हैं, कैलकुलेशन इसका क्या है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए यूलर बकलिंग लोड, आप यहाँ फोकस करिएगा, E equal to pi square, नीचे भी लिखा हुआ है लेकिन मैं फिर से लिख रहा हूँ, पाई स्क्वायर ई आई, ठीक है, E I over L effective का स्क्वायर, बस इतना ध्यान में रखिए। वो क्या है, टाइपिंग करते टाइम इतना क्लियर नहीं हो पाता, इसलिए ऊपर मैंने लिख दिया, ये सेम एक ही बात है, one and the same thing. तो ये pi square E I over L effective का स्क्वायर, ये आपका Euler load, Euler buckling load का फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये बात क्लियर है, इधर ध्यान दीजिएगा, ठीक है, इधर है। अब देखिए उसके बाद में आगे बताया कि E and L effective remain same. अब क्या है, ई और एल इफेक्टिव क्या है, ये सेम रहेंगे ना, ये एल इफेक्टिव है आपका और ये ई है, ये तो सेम रहने वाले हैं, ठीक है। सो पी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा, पी आपका आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा, ठीक है ना। तो जो आपका लोड रहेगा ना, वो लोड किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा, एक्चुअली ये मैंने यहाँ फॉर्मूले में ई लिख दिया है, मतलब यहाँ पर पी लिखा हुआ है, मैंने यहाँ ई लिख दिया, एक ही बात है, ये लो आप इसको पी कर दीजिए। तो पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा, पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा आई के हो जाएगा, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। आगे चलते हैं अपन।
वापस देखते हैं, पी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा आई के, आगे बताया हुआ है, एक मिनट इसको रफ कर देता हूँ, ठीक है। आगे ये बताया हुआ है फॉर सर्कुलर कॉलम, और हमने क्या ऑब्वियस सी बात है, जब हमको क्वेश्चन में डायमीटर दे रखी तो कॉलम कैसा होगा, सर्कुलर होगा, है ना। For circular column I minimum की वैल्यू क्या रहती है सर्कुलर कॉलम में, ये आई की हम वैल्यू निकालते हैं, जैसे आई हम रेक्टेंगल का निकालते हैं ना, मोमेंट ऑफ इनर्शिया रेक्टेंगल रहता है, B D cube by twelve रहता है। सिमिलरली ये जैसे रेक्टेंगल का हो गया, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली अगर मैं बात करूँ कि, अ, सर्किल का क्या रहता है या सर्कुलर सेक्शन का, तो आई वो क्या रहता है, वो ये रहता है हमारा आई, ये लिखा हुआ है, ठीक है। क्या रहता है, pi D to the power four, यहाँ हम लिख देते हैं by sixty four, by, by sixty four ये रहता है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक बात। आगे देखते हैं, आगे देखिए अब क्या हुआ, इसके आगे देखते हैं परसेंटेज रिडक्शन क्या होगा। परसेंटेज रिडक्शन होगा, यहाँ पर लिखते हैं अपन, परसेंटेज रिडक्शन हमारा हो जाएगा pi D power four by sixty four, मतलब आई हो जाएगा माइनस पाई। एक्चुअली हुआ क्या, परसेंटेज रिडक्शन कैसे हुआ, पहले तो हमारी डायमीटर डी थी ना, उसके बाद हमारी डायमीटर कितनी हुई, उसके बाद हमारी डायमीटर हो गई 0.9 से रिडक्ट, मतलब डिडक्ट हुई 0.9 D to the power four, है ना, समझे, अपॉन सिक्सटी फोर, मतलब होल डिवाइड बाय सिक्सटी फोर, ठीक है। ये आपका हुआ, एक मिनट ये यहाँ से थोड़ा सा क्लियर करते हैं, पूरा समझ नहीं आएगा फिर से। देखिए परसेंटेज रिडक्शन यहाँ पर, अब आप यहाँ पर फोकस कीजिए, पहले उन्होंने क्या किया, पाई डी की power four by sixty four minus pi zero point nine, मतलब जो रिडक्शन डायमीटर है उसकी power four by sixty four whole upon, अब होल अपॉन के बाद क्या है, ये है होल अपॉन है, पाई डी की power four by sixty four, मतलब हम रिडक्शन करते हैं ना, जैसे हम करते हैं चेंज इन लेंथ जो हम लगाते हैं, मतलब, अ, जो हम फार्मूला लगाते हैं रिडक्शन का, तो कैसे करते हैं, change in length upon original length. तो सिमिलरली यहाँ पर ही वही हो रहा है, मतलब परसेंटेज रिडक्शन का फार्मूला हम ऐसे तो लगाते हैं, change in percentage upon original percentage, तो सेम यहाँ पर किया है। तो पहले सब्ट्रैक्ट करेंगे हम ओरिजिनल डायमीटर में से जो चेंज हुई है डायमीटर, वो होल अपॉन में जो ओरिजिनल है, ठीक है, वो लिखा हुआ है। तो एक बार मैं यहाँ पर क्लियर लिख देता हूँ, हो सकता है आपको वहाँ से क्लियर नहीं हो रहा होगा इसलिए, तो एक बार जल्दी से लिख देता हूँ, pi D to the power four by sixty four minus pi zero point nine, क्योंकि अपनी डायमीटर ज़ीरो पॉइंट नाइन से रिडक्ट, मतलब जो कम हुई है अपनी डायमीटर ज़ीरो पॉइंट नाइन से हुई है, zero point nine to the power four by sixty four whole upon original जो हमारी थी शुरू में, शुरू में क्या थी, pi D to the power four by sixty four. तो ये जो बात लिखी हुई है ना, ये सेम है। अब क्या है, टाइपिंग करते टाइम ऐसे पावर इतनी क्लियर शो नहीं होती, तो ये सेम बात है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद बस कुछ नहीं है, हमने इसको सॉल्व किया, वैल्यूज़ रखी हुई हैं, सारी वैल्यूज़ रखी। पाई तो देखो ऊपर नीचे से कॉमन लेके हम पाई तो वैसे ही कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है, सब जगह से कॉमन ले लिया, कैंसिल आउट कर दिया। सिक्सटी फोर भी ऐसे ही कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा, ये बचेगा, ये टर्म बचेगा one to the power four है ना, वन टू मतलब डी बी उन्होंने कॉमन ही लिया होगा ऑब्वियसली, या डी बी ऊपर नीचे से कैंसिल आउट हो जाएगा D to the power four भी, है ना, ये हो गया। तो one to the power four, यहाँ देखिए, अब उसके बाद में इससे देखिए one to the power four minus zero point nine to the power four whole upon one to the power four multiplied by hundred, तो क्या आएगा, thirty four point three nine percent होगा। तो हम बोल सकते हैं percentage reduction is equal to thirty four point four percent. तो ये हमारा क्वेश्चन बनता है। ये बताने में काफ़ी स्लो स्लो बता रहा हूँ, लेकिन जब आप सॉल्व करेंगे तो एक दो बार खुद से सॉल्व करेंगे तो प्रैक्टिस में आ जाएगा, मुश्किल से तीन मिनट में या दो मिनट में सॉल्व हो जाएगा या पाँच मिनट में, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चलिए, तो ये अपना हो गया पॉइंट नंबर ट्वेंटी सिक्स, जो कि ऑब्वियसली एक क्वेश्चन ही था। आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर अपन, पॉइंट नंबर ट्वेंटी सेवन। चलिए पॉइंट नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। पॉइंट नंबर ट्वेंटी सेवन देखने से पहले देखते हैं ये पूछा क्या गया था। क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था at a point in a strained material, कैसा मटेरियल है, स्ट्रेन्ड मटेरियल है। If two mutually perpendicular tensile stresses, दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर टेंसाइल स्ट्रेसेस दे रखे हैं 200 newton per M M square and 100 newton per M M square is acting, ठीक है, ये एक्ट कर रहे हैं, then what will be the intensity of tangential stress on a plane inclined at 15 degree to the axis of minor stresses. तो 15 डिग्री पर माइनर स्ट्रेसेस पर इंक्लाइंड कर रहा है और हमसे क्या पूछ रहा है वो, हमसे पूछा जा रहा है कि what will be, what will be intensity of tangential stress on the plane, ठीक है, उस प्लेन के टेंजेंशियल मतलब उस प्लेन पर इंटेंसिटी क्या रहेगी टेंजेंशियल स्ट्रेस की। तो I hope आपके समझ में आ गया होगा। जब बड़ा सा क्वेश्चन दिखा करें तो उसको पार्ट्स में डिवाइड करने की कोशिश किया करिए। सॉल्व करते टाइम आप आराम से लिख सकते हैं कि क्या क्या हमको गिवन है। ये काफ़ी स्पीड में करना है आपको एग्जाम में। जैसे कि हमको यहाँ पर टेंसाइल स्ट्रेसेस दे रखे हैं 200 newton per M M square, 100 newton per M M square की, और हमको क्या दिख रहा है पूरे क्वेश्चन में, मतलब एक नज़र डालिए पूरे क्वेश्चन पे, एक नज़र डालो और पूरा क्वेश्चन ना पढ़ते हुए सीधे ये देखो वैल्यूज़ क्या क्या है। जैसे यहाँ 200 newton per M M square, 100 newton per M M square और ये आपका 15 डिग्री दे रखा है, मतलब इंक्लाइंड, अ, जो आपको दे रखा है 15 डिग्री का। बस इतना आपने देखा, मतलब थीटा ही दे रखा होगा ये। अब इसके बाद देखिए आपसे पूछा क्या है, तो पूछ रहा है what will be the intensity of tangential stress on plane inclined at this degree, uh, to the axis of the minor stress. अब अपन आते हैं अपने अप्रोच पे, हमें करना कैसे है क्वेश्चन। तो ये है हमारा तरीका करने का। सबसे पहले वही जो मैंने आपको बताया गिवन ही हम सु-, लिखते हैं। अब ये जब हम थ्योरी एग्जाम जैसे एसएससी मेंस का पेपर हो गया, जब हम वो लिखेंगे तो ये पूरा इंपॉर्टेंट है, लेकिन जब ऑब्जेक्टिव करने बैठेंगे तो स्पीड में हमने एक छोटा सा एक रफ स्पेस लिया, वहाँ जल्दी जल्दी सारी बातें लिखी कि सिग्मा एक्स दे रखा है, सिग्मा वाई दे रखा है, आप मन में भी सोच सकते हैं, और टाउ एक्स वाई हमको दिया नहीं है तो टाउ एक्स वाई हमने जीरो मान लिया, ठीक है। प्लेन इंक्लाइंड है 15 डिग्री पर माइनर एक्सिस पे, ये भी लिखा हुआ है।
So angle made with major axis, major axis के साथ क्या एंगल मेड होगा, देखो 90 degree minus fifteen minute, minus fifteen degree sorry, तो ये कितना हो जाएगा, क्योंकि मेजर एक्सिस से हम निकालते हैं ना, मेजर और माइनर एक्सिस से, तो इतना ही रहता है। आपने शायद पढ़ा होगा जब हम Strength Of Material में प्रिंसिपल वाला जब कंसेप्ट देखते हैं, प्रिंसिपल प्लेन वाला, तो वहाँ पर हम पढ़ते हैं कि कैसे इंक्लिनेशन जाता है, कैसे, अ, मेजर और माइनर एक्सिस पर जाता है। तो वहाँ इतना मैं डीप में नहीं जा रहा हूँ अभी, अभी अपन टू the point बात करते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि आपको इतना तो आ ही रहा होगा समझने कि 90 माइनस फिफ्टीन डिग्री क्यों करा है, क्योंकि मेजर, मेजर एक्सिस पर हम देखते हैं। तो tangential stress at plane tau, tau पे कैसा होता है अपना टेंजेंशियल स्ट्रेस, तो आपको ये शायद आपने ये भी फार्मूला भी याद किया होगा अपने कॉलेज टाइम पे कि बिना फार्मूले याद किए सॉम सब्जेक्ट तो निकलता ही नहीं था, तो इसलिए मुझे लगता है कि शायद आपको याद होगा। Tau is equal to minus, ठीक है, ये ब्रैकेट ब्रैकेट ज़्यादा लगा रखे हैं मैंने इधर, sigma x minus sigma y, ठीक है, माइनस का रहता है, ये तो बात श्योर है, sigma x minus sigma y by two, अब ये यहाँ लिखने में दिक्कत आएगी, यहाँ लिखते हैं, ठीक है, देखते जाइए कैसा होता है ये। टाउ is equal to, हमसे शियर निकालने का फॉर्मूला नहीं पूछते थे कॉलेज में भी पूछा होगा और यहाँ पर भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में ही देखते हैं। तो टेंजेंशियल स्ट्रेस का फॉर्मूला यही रहता है, tau is equal to minus sigma x minus sigma y, मतलब एक माइनस बाहर ही रहता था, बाय, बाय टू। Then उसके बाद में हम लिखते थे sine two theta, sine two theta, है ना, ये लिखते थे। उसके बाद हमको लिखना पड़ता था प्लस, आप समझ जाना, इसके आगे ही कंटिन्यू कर रहा हूँ, नीचे नहीं है वो, प्लस टाउ एक्स वाई, इसको कॉस टू थीटा। ये थोड़ा सा स्पेस का इशू रहा है इसमें क्योंकि अपन मोबाइल इंटरफेस पर चला रहे हैं इसलिए, इसलिए। तो ये रहता था अपना फॉर्मूला, ये हमारा रहता था किसके लिए, ये हमारा टेंजेंशियल स्ट्रेस का फॉर्मूला रहता था, टाउ से डिनोट करते थे। तो ये फॉर्मूला ये सेम बात लिखी हुई है, ठीक है। अब बस हमने सारी वैल्यू पुट करी, सिग्मा एक्स हमको पता हुआ है कि क्वेश्चन में हमको सिग्मा एक्स क्या दे रखा था, सिग्मा एक्स 200 दे रखा है, ये कितना दे रखा है, ये 200। फिर सिग्मा वाई दे रखा है, 100 दे रखा है, ठीक है, बाय टू हमने किया, ये किया, प्लस टाउ एक्स वाई कुछ है ना, तो ये ज़ीरो ही हो जाएगा ये वाला पूरा टर्म, तो ज़ीरो हो जाएगा। तो बस उसके बाद में हमको बस सिंपली सॉल्व करना है। सॉल्व करने के बाद हमारी टाउ की वैल्यू आएगी minus twenty five newton per M M square, और माइनस साइन इंडिकेट कर रहा है कि direction of tau is opposite on the inclined plane. जो भी इंक्लाइंड प्लेन हमने लिया है उसके अपोजिट डायरेक्शन में है टाउ का साइन, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे। तो बस तो हम, हमारा आंसर आ जाएगा। हमसे यही क्वेश्चन में पूछा गया था कि आपको ये फाइंड आउट करके बताना है कि what will be the intensity of the tangential stress. तो आपको इस क्वेश्चन के लिए जो चीज़ याद रखनी है वो है ये फार्मूला। ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप अभी के अभी अपने रफ रजिस्टर पर लिखिए, कम से कम 3 बार लिखिए इस फार्मूले को। चौथी बार में आप खुद बिना देखे लिख लेंगे इसको, ये मैं गारंटी देता हूँ। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट नंबर 28 पर आते हैं। पॉइंट नंबर 28 है हमारे पास में, क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि a cylinder is considered to be a thin cylinder.
ठीक है, if thickness of the internal diameter of the cylinder shall be, तो सिंपल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कि हम सिलेंडर को थिन सिलेंडर कब कंसिडर करते हैं, तो जब उसकी thickness to internal diameter of the cylinder कितनी होनी चाहिए, thickness to internal diameter of the cylinder का जो रेशो होना चाहिए वो लेस देन वन बाय ट्वेंटी होना चाहिए। ठीक है, इतनी सी बात है। तो यही है हमारा पॉइंट नंबर ट्वेंटी एट। यहाँ अब हम अच्छे से पढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले कंसेप्ट में क्या बताया गया है, if the thickness of the wall of the cylinder, ये मान लीजिए कोई सिलेंड्रिकल वॉल है इसकी, ये जो थिकनेस पर बात चल रही है यहाँ पर, thickness of the wall of the cylinder vessel is less than one by fifteen to one by twenty its internal diameter, उसकी इंटरनल डायमीटर से, ठीक है। The cylinder vessel is known as thin cylinder, तब सिलेंडर वेसल क्या कहलाएगा, थिन सिलेंडर कहलाएगा, जैसे कि यहाँ बताया हुआ है। टी थिकनेस बाय डी मतलब diameter smaller than equal to one by twenty, तब क्या होगा, थिन वॉल सिलेंडर। और T by D greater than one by twenty, तब क्या होगा, थिक वॉल सिलेंडर, ठीक है, मतलब मोटी दीवारों वाला, समझ गए। तो आगे बस यही बताया हो कि डी क्या है आपका इंटरनल डायमीटर है सिलेंडर का, टी क्या है थिकनेस ऑफ the wall, जो सिलेंडर है ना इस तरीके का वेसल तो ऐसी होती है ना, तो ये जो क्या है ये टी ये है इसकी थिकनेस इसकी वॉल की, ये टी है आपका, इससे डिनोट कर रहे हैं टी को, यहाँ पर टी थिकनेस है। नोट पॉइंट और पढ़ लेते हैं फिर बस ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो नोट पॉइंट में ये बताया हुआ है द सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेस और हुप स्ट्रेस, एक बात तो याद रखिए एक ही बात है, सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेस बोल लो या हुप स्ट्रेस बोल लो, एंड लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस ये अलग है सिग्मा एल है ना, in thin cell due to internal fluid pressure is, तो इंटरनल फ्लूइड प्रेशर के कारण आपका क्या पूछ रहा है ये सर्कमफेरेंशियल और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस क्या रहा था, बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल में अक्सर पूछ लिया जाता है, सिर्फ यही पूछ लिया जाता है कि आप हमको ये बता दीजिए सर्कमफेरेंशियल स्ट्रेस कितना है। क्वेश्चन देखिए पूछा जाता है तो क्या रहता है, पी रहता है आपका P D by two T. Similarly longitudinal stress पूछ लिया जाता है, सिग्मा एल करके ऐसे लिखते हैं, ये होता है P D by four T. तो ध्यान रखेंगे आप इस चीज़ का, क्लियर है यहाँ पर कंसेप्ट। तो ये है इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अपन पॉइंट नंबर ट्वेंटी नाइन पर आते हैं। ट्वेंटी नाइन में पहले देखेंगे ऑब्वियसली क्वेश्चन में क्या पूछा था, फिर हम एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे अच्छे से। तो पॉइंट नंबर ट्वेंटी नाइन में हमसे क्या पूछा गया था, which among the following is are the correct assumption in theory of simple bending. Simple bending की थ्योरी के बारे में पूछा गया है हमसे यहाँ पर। तो पॉइंट्स दे रखे हैं, पॉइंट ए है, then point B है, then point सी है, तो ये पॉइंट्स दे रखे हैं। चलिए लाइन बाय लाइन पढ़ते जाते हैं। पहले दे रखा है the load act perpendicular to the beam axis. Load कैसे एक्ट करेगा? बीम एक्सिस के परपेंडिकुलर करेगा। दूसरा point, beam bend to, wait a minute, दूसरा पॉइंट है beam bend bend to a circular arc, ठीक है। तीसरा पॉइंट है beam is initially straight of constant cross section, ठीक है। तो ये क्या पूछा गया हमसे? हमसे पूछा गया I think so इसमें हमसे करेक्ट पूछ रहे होंगे, है ना, करेक्ट ही पूछा ये करेक्ट अजम्पशन क्या है। तो तीनों ही जो अजम्पशन यहाँ दिख रहे हैं एकदम करेक्ट है, तो तीनों अजम्पशन एकदम करेक्ट है हमारे ये, है ना। चलिए अब इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं पॉइंट नंबर ट्वेंटी नाइन का। तो ये इसका एक्सप्लेनेशन है, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, पर एक बार और स्पीड में जल्दी से अपन डिस्कस पढ़ते हैं, करते हैं पूरा इसका assumption. Following are the assumption made in theory of simple bending. जैसी सिंपल बेंडिंग सुनो वैसे ही आप ये काम किया करो, M upon I is equal to sigma upon Y is equal to E upon R. बस आप इसको लिख दिया करो बिना सोचे समझे कि मैं क्यों लिख रहा हूँ, ये सवाल ही मत पूछा करें। जैसे सिंपल बेंडिंग सोचो वैसे ये क्वेश्चन हमेशा लिखा करो आप, जिससे आपको ये दो फायदे होंगे। एक तो आपको एक क्वेश्चन याद होगी, दूसरा जब भी कभी न्यूमेरिकल आएगा आप तुरंत रिलेट कर लेंगे कि मुझे सिग्मा निकालना है या आर निकालना है या एम निकालना है या क्या निकालना है, ठीक है। चलिए तो simple bending, theory of simple bending क्या है, पॉइंट बाय पॉइंट देखते जाते हैं। इसके अजम्पशंस अपन देख रहे हैं अभी। पहला assumption, material, material of the beam is homogeneous and isotropic, clear है। दूसरा assumption, beam is initially straight, शुरुआती में बीम कैसा रहता है, स्ट्रेट रहता है एकदम, ठीक है। And all the longitudinal fibre bend in circular arc, और फिर इसके लॉन्गिट्यूडनल फाइबर कैसे बेंड करते हैं, सर्कुलर आर्क के फॉर्म में बेंड करते हैं, ठीक है, क्लियर है, I hope so clear हो गया होगा। With a common centre of curvature, जिसका सेंटर ऑफ कर्वेचर एक कॉमन सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, ठीक है। आगे चलो पॉइंट नंबर थ्री पर आते हैं। Member have symmetric cross section and are subjected to, wait a minute, member have symmetric cross section and are subjected to bending in the plane of symmetry. Member के जो क्रॉस सेक्शन वो कैसे रहते हैं, सिमेट्रिक रहते हैं, एसिमेट्रिक तो होने नहीं वाले। जब बेंडिंग हो रही है एक साथ ही हो रही है सब में, तो उसके क्रॉस सेक्शन भी सिमेट्रिक ही तो रहने वाले हैं, ठीक है। And are subjected to bending in plane of symmetry, और जब भी बेंडिंग में सब्जेक्टेड करेंगे तो सिमेट्रिकल प्लेन में ही बेंड करेंगे। सिमेट्री का मतलब तो आप जानते हैं ना, मतलब इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगा, और जैसे ही आप उसको काटेंगे तो किसी मतलब फिक्स एक्सिस से। नेक्स्ट आते हैं point number three. Point number three तो हमने डिस्कस कर लिया ना, पॉइंट नंबर फोर पर सिमेट्री वाला हमने बात कर ली, ये दोनों कर लिए। अब पॉइंट नंबर फोर पर आते हैं। Beam is subjected to pure bending and the effect of shear is negligible. Beam कहाँ से कैसे कहाँ पर सब्जेक्ट हुआ, ये प्योर बेंडिंग में सब्जेक्ट किया जाएगा, और जो इफेक्ट, जो हम shear का इफेक्ट इसमें मानकर चलते हैं ना, अजम्पशन लिया गया था ये shear का इफेक्ट हम नेग्लिजिबल मानते हैं इसमें, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं पॉइंट नंबर फाइव पर। तो पॉइंट नंबर फाइव क्या बोल रहा है सुनिए। Plane section through a beam taken normal to the axis of the beam remain plane after the beam is subjected to bending. तो ये भी हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। Next point, the radius of curvature is large as compare to dimension of the beam.
बीम की जो भी डायमेंशन होगी ना उसके कंपैरिजन में उसकी जो रेडियस रहेगी ना, रेडियस ऑफ कर्वेचर, वो हमेशा लार्ज रहेगी। ये भी अजम्पशन लेकर चला गया था, ठीक है। Next and the last point is the load act perpendicular to the beam axis. तो ये भी सिंपल अजम्पशन ही है, पता होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं पॉइंट नंबर थर्टी पर। पॉइंट नंबर थर्टी में हमसे पूछ रहा है, ये हमारा लास्ट पॉइंट होगा आज का, ठीक है। पॉइंट नंबर थर्टी में हमसे पूछ रहा है shear stress in a piece of structural steel is hundred M P A, if elastic modulus is two hundred G P A, Poisson's ratio is zero point two five, then shearing strain gamma, gamma लिखा होगा, then shearing strain would be. तो I hope आप क्वेश्चन समझ गए होंगे हमसे क्या पूछा, पूछना चाह रहे हैं क्वेश्चन में। हमको ये बताया हुआ है कि shear stress in piece of structural steel, कोई स्ट्रक्चरल स्टील का एक पीस है जिसमें शियरिंग स्ट्रेस कितना है, हंड्रेड एम पी ए का है, ठीक है। और क्या क्या है, इफ़ द इलास्टिक मॉडुलस, उसकी इलास्टिक मॉडुलस कितनी है, वो है two hundred G P A की, ठीक है। And the Poisson's ratio mu, जो हम जिससे डिनोट करते हैं म्यू से, पॉइजन्स रेशियो क्या है, जीरो पॉइंट टू फाइव है। If the shearing strain gamma would be, then sorry if नहीं, then the shearing strain gamma, तो शियरिंग स्ट्रेन क्या रहेगा ये हमको बताना है। तो चलिए सीधे एक्सप्लेनेशन देखते हैं अपन पॉइंट नंबर थर्टी का। देखिए सबसे पहले गिवन, जब भी आप अगर मेंस का पेपर लिखेंगे तो आपको ऐसे ही लिखना है। गिवन में क्या क्या है, टाउ है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है और पॉइजन्स रेशियो है जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। अब हम क्या जानते हैं तो ये भी जान लेते हैं, हम क्या जानते हैं हमको पता ही होना चाहिए कि modulus of rigidity is define as the ratio of shearing stress to the shearing strain, ठीक है। Ratio of shearing stress to shearing strain रहता है हमारा मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। हम इसे डिनोट नहीं करते जी से, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी को, ठीक है। अब आपको जी दिया हुआ है, ठीक है, तो मॉडल, अ, जो ऊपर डेफिनेशन लिखी है वही हम यहाँ करके दिखा रहे हैं। It is define as ratio of shearing stress, तो शियरिंग स्ट्रेस क्या है टू हंड्रेड, ठीक है, टू द शियरिंग स्ट्रेन, तो शियरिंग स्ट्रेन क्या है two one plus zero point two five. Clear है वाली बात, क्वेश्चन में गिवन है सब कुछ, क्वेश्चन में सब कुछ गिवन है, बस देखने की देरी है। क्या देखने की देरी है, एक फॉर्मूला जो शायद यहाँ पर नहीं लिखा गया तो मैं लिख देता हूँ, E equal to two G one plus mu. अब जाके आपकी वो डेफिनेशन क्लियर बैठती है, क्योंकि यहाँ से इन्होंने रखा है जी इज इक्वल टू, यहाँ एक्सप्लेनेशन में है नहीं तो ये आप इसको ऐड कर लेना अगर आप, आप में से कोई नोट्स बना रहा हो तो, या, या देख भी रहे हो तो समझ ही गए होगे, है ना। तो ये चीज़ एक मिनट में हटा देता हूँ। अब देखिए G is equal to, G is equal to what, G is equal to ई बाय टू और ये वन प्लस म्यू हो जाएगा। बस आपको यही चीज़ दिख रही है यहाँ पर देखने को मिल रही है। ई ऊपर आया, ये आ गया टू हंड्रेड अपॉन टू, तो ये टू ये रहा, है ना, इस कलर से समझाते हैं। और वन प्लस म्यू है तो वन प्लस म्यू ये हमको है। अब म्यू कहाँ है ये देख लीजिए आप क्लियरली, म्यू ये है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो पूरी बात यहाँ आ गई। फॉर्मूला क्या इंपॉर्टेंट है, E is equal to two G one plus mu, ठीक है। कुछ भी ट्रिक बनाइए, इसको याद करिए, लेकिन इसको आपको याद करना इंपॉर्टेंट रिलेशन है। तो बस ये हमने यहाँ पर पुट करी वैल्यू, हमारी ई की वैल्यू इजीली आ गई। Then अब हम क्या जानते हैं, अब हमारी बेसिक डेफिनेशन यहाँ पर डिस्कस हुई है, ये जो डेफिनेशन थी, ठीक है। क्या जानते हैं हम, टाउ अपॉन गामा होता है, मतलब मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी क्या रहता है, वो रेशियो रहता है ना shearing stress to shearing strain का। तो शियरिंग स्ट्रेस हो गया टाउ, शियरिंग स्ट्रेन हो गया गामा। अब गामा हमको निकालना था, अब जी हमको पता ही चल गया, तो करना क्या है, गामा को यहाँ रखना है, जी की वैल्यू अपॉन में रखनी है, टाउ अपॉन जी और आंसर आ जाएगा। तो ये हमने यहाँ पर सॉल्व किया, ठीक है। वो ten to the power three कर दिया तो रेडियन में वैल्यू आ गई आपकी। चलिए, तो ये क्लियर हो गया होगा I hope so आपको। तो ये हमने आज थर्टी पॉइंट तक लिया है, आगे हम कंटिन्यू करेंगे इसको अपने आगे आने वाले सेशन में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स को बताइए कि यहाँ पर Quick_Revision चलता है, और बस चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you.